Hello everyone, welcome to online study point. Weekly current affairs में आप सभी का स्वागत है और आज की इस वीडियो में हम एक से 6 जून के current affairs को डिस्कस करेंगे या फिर कह सकते हैं रिवाइज़ करेंगे। तो हमेशा की तरह टेस्ट की तरह लीजिएगा और जितना भी स्कोर करें वो लास्ट में ज़रूर बताइएगा। और शुरुआत करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन मिल जाए। और वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, बीसीसीआई ने वर्ष 2020 के लिए राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए किस खिलाड़ी का नाम नामांकित करने की घोषणा की है? तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, इसके लिए रोहित शर्मा का नाम दिया गया है, नामांकन किया गया है। इसके अलावा हम कुछ और खिलाड़ियों के बारे में अगर बात करें तो अर्जुन अवार्ड के लिए भी कुछ खिलाड़ियों का नाम दिया गया है, नामांकित किया गया है कुछ खिलाड़ियों को, जो कि हैं ईशांत शर्मा, शिखर धवन और महिला खिलाड़ी में दीप्ति शर्मा। इन तीनों प्लेयर्स का नाम अर्जुन अवार्ड के लिए दिया गया है और राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार इसके लिए रोहित शर्मा को नामांकित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना वायरस के बीच किस कंपनी ने दो इंसानों को अंतरिक्ष भेजकर इतिहास रच दिया है? तो ये कंपनी का नाम है स्पेस एक्स। बहुत सुना होगा आपने इसका नाम। इसके सीईओ हैं एलॉन मस्क, हेडक्वार्टर इसका कैलिफोर्निया में है और अमेरिकन कंपनी है और इसकी स्थापना हुई थी 2002 में। तो स्पेस एक्स ऐसी कंपनी है जिसने इस सब सिचुएशन के बीच दो इंसानों को अंतरिक्ष भेजा है और ऐसे इतिहास रच दिया है। और ये इसलिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अमेरिका से काफ़ी समय बाद इंसानों को अंतरिक्ष में भेजा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेड बुल साल्जर साल्जबर्ग ने लुस्तेनाउ को पाँच ज़ीरो से हराकर कौन सी बार ऑस्ट्रेलियन कप फुटबॉल टूर्नामेंट का खिताब जीता है? तो ये अब सातवीं बार जीते हैं। रेड बुल साल्जर साल्जबर्ग ये सातवीं बार ये टूर्नामेंट जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई विकास बैंक या फिर एशियन डेवलप डेवलपमेंट बैंक ने किस राज्य में सड़क परियोजना के लिए 17.7 करोड़ डॉलर के ऋण को मंजूरी दे दी है? तो ये मंजूरी दी गई है महाराष्ट्र के लिए। अब बात कर लें एडीबी की, एशियाई विकास बैंक की, तो इसकी स्थापना हुई थी 1966 में। हेडक्वार्टर, सॉरी तीन सिक्स हो गए, 1966 में। हेडक्वार्टर है फिलीपींस। प्रेसिडेंट इसके इस समय है मसात्सुयु असाकावा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्तीय परिणामों का समय पर खुलासा नहीं करने पर किसने एन एच ए आई पर सात लाख रुपए का जुर्माना लगाया है? एन एच ए आई यानी कि national highway authority of India सब, तो इस पर जुर्माना लगाया गया है सेबी के द्वारा, सात लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है। सेबी यानी कि security and exchange board of India, इसकी स्थापना हुई थी 1992 में, हेडक्वार्टर इसका मुंबई में और इस समय इसके प्रेसिडेंट है अजय त्यागी।
तो सेबी के द्वारा एनएचएआई पर सात लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है। ब्राज़ील के पूर्व उप अर्थव्यवस्था मंत्री रहे मार्कोस ट्राइजो को हाल ही में किस बैंक का अगला अध्यक्ष चुना गया है? तो इन्हें न्यू डेवलपमेंट बैंक का अगला अध्यक्ष चुना गया है। इनसे पहले कौन थे, अभी तक कौन थे? केवी काम, केवी कामत थे और इन्हीं के स्थान पर अब आएंगे मार्कोस ट्राइजो। किस बैंक ने उडुपी और बैंगलोर में बस यात्रियों के लिए संपर्क रहित कार्ड लॉन्च करने हेतु चलो कंपनी के साथ सहयोग किया है? तो ये बैंक है येस बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय यानी कि एमएसएमई ने हाल ही में कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? तो एमएसएमई के द्वारा फिलहाल चैंपियंस पोर्टल ये लॉन्च किया गया है। Champions, C H A M P I O N S, champions की स्पेलिंग आप सबको पता ही होगी, आप सोच रहे होंगे ये क्यों बताया, क्योंकि इसका फुल फॉर्म भी है। ठीक है, चैंपियंस ये शॉर्ट फॉर्म है, इसका पूरा नाम है creation and harmonious application of modern processes for increasing the output and national strength. बहुत लंबा है इसका फुल फॉर्म, पर चैंपियंस याद रखिएगा। चैंपियंस पोर्टल एमएसएमई के द्वारा, एमएसएमई मंत्रालय के द्वारा इसके, इसे लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिशन फतेह अभियान की शुरुआत किस सरकार द्वारा की गई? तो ये शब्द को अगर आप ध्यान से देखेंगे, मिशन फतेह, फतेह पंजाबी शब्द है ना, एक पंजाबी लैंग्वेज में जिसका यूज़ ज़्यादा किया जाता है, तो पंजाब सरकार के द्वारा इसकी शुरुआत की गई। याद करने के लिए ये तरीका अपना सकते हैं आप। नेक्स्ट है, अल्ट्रा स्वच्छ नामक एक कीटाणु शोधन इकाई किसने विकसित की? तो इसे विकसित किया गया है defence research and development organisation यानी कि डीआरडीओ के द्वारा। तेलंगाना राज्य स्थापना दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो तेलंगाना राज्य स्थापना दिवस मनाया जाता है दो जून को। दो जून को क्यों? क्योंकि दो जून 2014 को तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग करके एक अलग राज्य बनाया गया था और इसीलिए दो जून के दिन तेलंगाना राज्य स्थापना दिवस मनाया जाता है। भारत का पहला ओपन ऑनलाइन कोचिंग प्रोग्राम है कौन सा है इनमें से भारत का पहला ओपन ऑनलाइन कोचिंग प्रोग्राम? तो ये है खेलो इंडिया ई पाठशाला, इसकी शुरुआत की गई है। ये ऑनलाइन कोचिंग प्रोग्राम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एग्जिम बैंक के नवनियुक्त उप प्रबंध निदेशक का नाम बताइए। तो इनका नाम है हर्षा बंगारी। ये एग्जिम बैंक के नव नवनियुक्त उप प्रबंध निदेशक बनाए गए हैं। हाल ही में किसने सीएपीएफ में गैर स्वदेशी उत्पादों को हटाने के फैसले पर रोक लगा दी है? तो ये है गृह मंत्रालय। सीएपीएफ में गैर स्वदेशी उत्पादों को हटाने के फैसले पर रोक लगा दी है, यानी कि जो सीएपीएफ के लिए जो कैंटीन्स होती हैं उनमें ये फैसला किया गया था कि गैर स्वदेशी उत्पादों को हटाया जाएगा, तो ये फैसले पर अब गृह मंत्रालय के द्वारा रोक लगा दी गई है। भारत हाल ही में कोरोना के सबसे ज़्यादा प्रभावित दस, दस देशों की सूची में नौवें में से कौन से स्थान पर पहुंच गया है? तो अब भारत फ्रांस को पीछे छोड़कर सातवें स्थान पर पहुंच गया। अभी तक हमने देखा था दस देशों की सूची में नौवें स्थान पर था, लेकिन अभी सातवें स्थान पर पहुंच गया है। निम्न में से किस यूनिवर्सिटी ने पीजी विभागों अंगीभूत और एफिलिएटेड कॉलेजों के स्टूडेंट्स को इस वर्ष अगले सेमेस्टर में प्रमोट करने की घोषणा की है? तो ये है रांची यूनिवर्सिटी, जिसने स्टूडेंट्स को नेक्स्ट सेमेस्टर में प्रमोट कर दिया है बिना एग्ज़ाम्स के। कॉलेज स्कूल्स में प्रमोट किया जा सकता है, लेकिन आप लोग जिसकी तैयारी कर रहे हैं उसमें तो प्रमोट करने का सवाल ही नहीं उठता है, तो इसलिए आपको अच्छे से पढ़ना होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस नाम से एक वीडियो ब्लॉगिंग प्रतियोगिता की शुरुआत की है? तो इस वीडियो ब्लॉगिंग प्रतियोगिता का नाम है मेरा जीवन मेरा योग। और कौन से दो मंत्रालयों के अंडर ये आता है, कौन से दो मंत्रालय इसे संभालेंगे? तो आईसीएमआर और आयुष मंत्रालय, ये दोनों मिलकर संयुक्त रूप से इसकी देखरेख करेंगे, इस प्रतियोगिता को ठीक तरह से आयोजित करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस राज्य सरकार ने जून से शराब पर अतिरिक्त उत्पाद शुल्क लगाने की घोषणा की है? तो ये है पंजाब सरकार। ठीक है, पंजाब सरकार ने घोषणा की है कि जून से शराब पर अतिरिक्त उत्पाद शुल्क लगाया जाएगा। भारत के किस शहर में कोरोना वायरस रोगियों के इलाज के लिए रेलवे का पहला आइसोलेशन कोच लगाया गया है? तो ये लगाया गया है दिल्ली में, क्योंकि दिल्ली में अभी जिस तरह से कोरोना के मरीज़ बढ़ रहे हैं, रोगी बढ़ रहे हैं, उस हिसाब से बेड काफ़ी कम पड़ रहे हैं मरीज़ों के लिए। तो इसीलिए किया गया है 160 बेड के साथ 10 नॉन एसी कोच और हेल्थ केयर स्टाफ के लिए आइसोलेशन कोच की व्यवस्था रेलवे के द्वारा की गई है दिल्ली सरकार के कहने पर। भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश के जी बालाकृष्णन ने हाल ही में किस पर एक नई जीवनी जारी की है? तो अभी पूर्व मुख्य न्यायाधीश के जी बालाकृष्णन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जीवन पर एक नई जीवनी जारी की है और इस पुस्तक का नाम है, टाइटल है नरेंद्र मोदी समृद्धि और विश्व शांति के अग्रदूत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेसलिंग फेडरेशन ने लगातार कौन से वर्ष खेल रत्न के लिए विनेश फोगाट का नाम भेजा है? तो पिछली बार भी खेल रत्न के लिए विनेश फोगाट का नाम भेजा गया था और अभी दूसरे दूसरे वर्ष, लगातार दूसरे वर्ष खेल रत्न के लिए विनेश फोगाट का नाम भेजा गया है। पिछले वर्ष खेल रत्न का नाम भेजा गया था विनेश फोगाट के लिए, लेकिन खेल रत्न दिया गया था बजरंग पूनिया को और वहीं अर्जुन पुरस्कार ये साक्षी मलिक को दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने गोल्ड मिनी और सिल्वर किलो ऑप्शंस ट्रेडिंग की शुरुआत की है? तो इसकी शुरुआत की है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने। तलाक के बाद कंपनी के कितने करोड़ शेयर मुआवजे के तौर पर होने से युआन लिपिंग दुनिया की सबसे अमीर महिलाओं की सूची में शामिल हो गई हैं? तो ये थे सोलह पॉइंट एक तीन करोड़ के शेयर। कौन सी और कहाँ की कंपनी है ये? तो चीन की कंपनी है वैक्सीन बनाने वाली, जिसका नाम है शेनझेन कंगटाई बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स। तो इस कंपनी के चेयरमैन ड्यू बेमिन हैं और उन्हीं की पत्नी है युआन लिपिंग। दोनों का डाइवोर्स हुआ और उसके चलते मुआवजे के तौर पर युआन लिपिंग को सोलह पॉइंट एक तीन करोड़ के शेयर दिए गए और ये शेयर मिलने के साथ ही वो दुनिया की सबसे अमीर महिलाओं की सूची में शामिल हो गई हैं। भाजपा ने दिल्ली में मनोज तिवारी को अध्यक्ष पद से हटाकर किसे अध्यक्ष पद दिया है? तो बीजेपी ने अभी कई सारे चेंजेस किए हैं, जिनमें से दिल्ली के जो, दिल्ली का जो अध्यक्ष पद है, उसमें से मनोज तिवारी को हटाकर आदेश गुप्ता को अध्यक्ष बना दिया गया है। दिल्ली बीजेपी का अध्यक्ष बना दिया गया और इसके साथ में छत्तीसगढ़ में भी विक्रम उसेंडी की जगह विष्णुदेव राय को अब अध्यक्ष बना दिया गया है। तो इस तरह के कुछ बदलाव किए गए हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने हाल ही में कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के द्वारा हाल ही में दिल्ली कोरोना ऐप लॉन्च किया गया है। हॉकी इंडिया ने महिला टीम की कप्तान रानी का नाम किस अवार्ड के लिए नामांकित किया है? तो कप्तान रानी का नाम नामित किया गया है खेल रत्न के लिए। तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा, खेल रत्न। इसके अलावा अर्जुन पुरस्कार के लिए वंदना, मोनिका और पुरुष खिलाड़ी हरमनप्रीत का नाम भी दिया गया है। किसके द्वारा? हॉकी इंडिया टीम के द्वारा। हॉकी इंडिया के द्वारा। महिला टीम की कप्तान रानी को खेल रत्न और अर्जुन अवार्ड के लिए वंदना, मोनिका और पुरुष खिलाड़ी हरमनप्रीत का नाम सुझाया गया है। बैंक बोर्ड ब्यूरो ने हाल ही में एसबीआई में चौथे एमडी के पद के लिए किसके नाम को मंजूरी दे दी है? ये हैं अश्विनी भाटिया। केंद्र सरकार ने देश के किसानों को राहत देने के लिए खरीफ फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य में कितने प्रतिशत कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी की है? तो केंद्र सरकार के द्वारा अभी खरीफ फसलों के लिए एमएसपी में लगभग 50 से तिरासी प्रतिशत तक की बढ़ोतरी की गई है, जिसमें से 2020-21 के लिए धान का मूल्य अठारह सौ अड़सठ रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है। ज्वार का मूल्य की बात करें तो छब्बीस सौ बीस, दो हज़ार छः सौ बीस रुपये प्रति क्विंटल और बाजरा का मूल्य इक्कीस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल कर दिया गया है। तो इसमें लगभग पचास से तिरासी प्रतिशत तक की बढ़ोतरी की गई है। केंद्र सरकार ने देश के छोटे व्यवसायों लाभ व्यवसायों को लाभ पहुँचाने के उद्देश्य से किसकी शुरुआत की है? तो केंद्र सरकार के द्वारा शुरुआत की गई है मुद्रा शिशु ऋण की। इसमें क्या किया जाएगा कि एक लाख लाभार्थी एक साल में दो प्रतिशत का लाभ ब्याज लाभ उठा सकते हैं। और इसमें थोड़ा सा ये भी व्यवस्था की गई है कि दिया तो लोन ही जाएगा, लेकिन उस लोन को समय पर अगर कोई व्यवसायी वापस, छोटे व्यवसायी जितने भी हैं वो वापस लौटा देते हैं समय पर उस लोन को, तो उस लोन का जितना भी ब्याज होगा उसको सब्सिडी के तौर पर वापस कर दिया जाएगा उस व्यक्ति को। और इसे नाम दिया गया है मुद्रा शिशु ऋण। एक रिपोर्ट के मुताबिक किस कंपनी के वाइस प्रेसिडेंट और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट स्तर के चौहत्तर अधिकारी इस वर्ष करोड़पति की लिस्ट में शामिल हुए हैं? एक ही कंपनी है जिसके चौहत्तर अधिकारी करोड़पति की लिस्ट में शामिल हुए हैं, तो इस कंपनी का नाम है इन्फोसिस। ये भारत की दूसरी बड़ी आईटी कंपनी है। और ये रिपोर्ट किसकी थी? एक रिपोर्ट के मुताबिक तो ये टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट थी। टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इन्फोसिस, जो कि भारत की दूसरी बड़ी आईटी कंपनी है, इसके आ, कम से कम चौहत्तर अधिकारी हैं जो करोड़पति की लिस्ट में शामिल हुए हैं। वित्त वर्ष 2020-21 के लिए उदय कोटक को किस संगठन का प्रेसिडेंट नियुक्त किया गया है? तो उदय कोटक को भारतीय उद्योग परिसंघ का प्रेसिडेंट नियुक्त किया गया है 2020-21 के लिए। उदय कोटक जो कि कोटक महिंद्रा बैंक के सीईओ हैं। जिलोमोल मैरियट थॉमस बिना हाथों से कार चलाने वाली एशिया की कौन सी महिला बन गई हैं? तो ये एशिया की पहली महिला बन गई हैं। इनके हाथ नहीं हैं, पैरों से कार चलाकर इन्होंने कार चलाने का लाइसेंस प्राप्त किया है और ये एशिया की पहली महिला है इस तरह की। ऐसी महिला एक पहले भी एक वीडियो शायद आप में से कई लोगों ने देखा हो, मैंने भी देखा है। पहले एक ऐसी महिला रह चुकी हैं, लेकिन वो वेस्टर्न कंट्रीज़ में, वेस्टर्न कंट्री से बिलोंग करती हैं, एशिया से नहीं थी। और अगर आपने वीडियो नहीं भी देखा है ना, तब भी ये बहुत इंस्पायरिंग है। सोचिए किसी किसी इंसान के हाथ नहीं हैं और वो पैरों से अपना हर एक काम कर रहा है। मैंने वो वीडियो देखा था, पैरों से अपना अपना सारा काम वो खुद करती थी, इवन कार चलाना भी। तो ऐसे कुछ लोग होते हैं ना जो बहुत कम होते हैं दुनिया में, बहुत कुछ सिखा सिखा जाते हैं। हमारे पास सब कुछ होता है, लेकिन फिर भी ज़िंदगी का कहीं ना कुछ ना कुछ मोड़ ऐसा आता है कि हम ये सोचने लगते हैं कि हमारे पास कुछ नहीं है, या क्या लाइफ दी है भगवान आपने, इतनी बेकार लाइफ दी है, ऐसा सोचने लगते हैं ना। तो एक बार ऐसे लोगों की तरफ देख लेना चाहिए कि उन्हें तो कितनी शिकायत होनी चाहिए फिर जब हमें इतनी है सब कुछ होते हुए भी, और कितनी भी कमियां हो, हम तो पूरे हैं ना, तो हम पूरे हैं तो उन कमियों को भी पूरा कर लेंगे। यही सोच के बस आगे बढ़ते रहना चाहिए हमेशा, और हार तो कभी माननी ही नहीं है। बस कमियों को ढूंढो, उसको ठीक करो, दैट्स ऑल. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुसंधानकर्ताओं की एक अंतर्राष्ट्रीय टीम ने किस नाम के एक पृथ्वी जैसे ग्रह के होने की पुष्टि की है? तो ये ग्रह है प्रॉक्सिमा बी। ये एक ऐसा ग्रह है जो अनुसंधानकर्ताओं ने ऐसा माना है कि ये काफ़ी पृथ्वी की तरह ही है और पृथ्वी की तरह इसमें भी जीवन की कुछ आवश्यक शर्तें जो हैं वो हो सकती हैं। केंद्रीय खेल मंत्री किरेन रिजिजू ने कितने दिवसीय खेलो इंडिया सामुदायिक प्रशिक्षक विकास कार्यक्रम का उद्घाटन किया है? तो यह है 25 दिवसीय ये कार्यक्रम। विदेश मंत्रालय में संयुक्त सचिव रवि रवीश कुमार को किस देश में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है? तो इन्हें फिनलैंड में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है। और रवीश कुमार, इनकी बात करें तो 1995 बैच के आईएएस अधिकारी हैं। निम्न में से किस देश की सरकार ने किस अन्य के घर पर दो या उससे अधिक लोगों को एक साथ निजी तौर पर रात गुजारने पर प्रतिबंध लगाया है? तो ये किया गया है ब्रिटेन की सरकार के द्वारा और इसका काफ़ी मजाक भी ब्रिटेन में उड़ाया जा रहा है। ठीक है, तो ये किया गया है ब्रिटेन सरकार के द्वारा। एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में भारत के कितने इंस्टीट्यूट टॉप हंड्रेड में शामिल हुए हैं? तो भारत के इसमें आठ इंस्टीट्यूट हैं जो कि टॉप हंड्रेड में शामिल हुए हैं। और एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग ये जारी किसने की है? टाइम्स टाइम्स हायर्स एजुकेशन के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की गई है और भारत के जो आठ इंस्टीट्यूट हैं, इनमें टॉप इंस्टीट्यूट कौन सा रहा है? तो ये रहा है I I S I I S C Bengaluru. ठीक है, इसने टॉप स्थान प्राप्त किया है, भारत की ओर से ये टॉप रहा है, लेकिन ये जो सौ की लिस्ट है, इसमें छत्तीसवें स्थान पर था ये। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का चुनाव कब कराया जाना निर्धारित हुआ है? तो ये सत्रह जून को कराया जाना निर्धारित हुआ है। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने किस भूक्षेत्र में आपातकाल लगाने की घोषणा की है? तो इन्होंने साइबेरिया क्षेत्र में आपातकाल लगाने की घोषणा की है। कोरोना महामारी के बावजूद भी किस देश ने भारत को समय पर राफेल विमान देने की घोषणा की है? राफेल विमान हम किससे खरीदने वाले हैं? फ्रांस से। तो फ्रांस ने कोरोना महामारी के बावजूद ये राफेल विमान देने वाला है, फ्रांस हमें ऐसी घोषणा की है। भारत और किस देश के बीच वर्चुअल समिट में रक्षा और टेक्नोलॉजी सहित सात समझौते पर हस्ताक्षर हुए हैं? तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच ये समझौते हुए हैं, सात समझौतों पर हस्ताक्षर हुए हैं। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलिया के राष्ट्रपति स्कॉट मॉरिसन के बीच। मूडीज़ इन्वेस्टर्स सर्विस ने किस देश की क्रेडिट रेटिंग को बी ए ए टू से बी ए ए थ्री कर दिया है? तो ये भारत की रेटिंग को मूडीज़ इन्वेस्टर्स के द्वारा कम कर दिया गया है। फोर्ब्स मैगजीन के द्वारा जारी दुनिया के सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले खिलाड़ियों की सूची में कौन सा खिलाड़ी पहले स्थान पर है? तो ये खिलाड़ी का नाम है स्विट्ज़रलैंड के रोजर फेडरर। डॉक्टर मोहम्मद रज़ा ने लद्दाख के करगिल में कितने किलोवाट क्षमता वाले पहले सोलर लिफ्ट संयंत्र का उद्घाटन किया है? तो ये है पाँच किलोवाट की क्षमता का लद्दाख का पहला सोलर लिफ्ट संयंत्र। कितनी क्षमता है इसकी? पाँच किलोवाट की। और बात करें डॉक्टर मोहम्मद रज़ा, ये कौन है? तो ये भारत के पशु, भेड़ और मछली पालन के निदेशक हैं। भारत के किस हाई कोर्ट ने मुख्यमंत्री जे जयललिता के भतीजे और भतीजी को उनकी करोड़ों की संपत्ति का वैध उत्तराधिकारी घोषित किया है? तो ये मद्रास हाई कोर्ट ने ये घोषणा की है। निम्न में से किस देश के राष्ट्रपति ने हाल ही में डब्ल्यू एच ओ से सभी संबंध खत्म करने की घोषणा की है? तो ये एक ही इंसान है, एक ही देश के राष्ट्रपति हैं जो ये सब करते रहते हैं कभी भी, तो ये है अमेरिका, ठीक है, और अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप। हाल ही में भारत सरकार ने शुरू की स्वदेश पहल का फुल फॉर्म क्या है? भारत सरकार के द्वारा जो स्वदेश स्कीम शुरू की गई है, इसकी फुल फॉर्म है skilled workers arrival database for employment support. तो यह है स्वदेश की फुल फॉर्म। अब ये स्कीम किस बारे में है? तो विदेशों से जितने भी लोग आए हैं भारत में वापस, कोरोना के चलते उनको वापस लाया गया है, उनके स्किल्स को चेक करके, उनकी स्किल्स को देखकर उन्हें भारत में ही रोज़गार दिया जाएगा, क्योंकि अब वो बाहर से आए हैं तो ये भी समस्या है ना कि उन्हें रोज़गार किस तरह से दिया जाए। तो उनकी स्किल्स को देखकर उन्हें रोज़गार प्रदान किया जाएगा, इसी के लिए स्वदेश पहल की शुरुआत की गई है। अभी देखिए, इसे एक तरह से क्रिटिसाइज़ किया जा सकता है कि जो देश के लोग हैं उन्हें तो रोज़गार मिल नहीं रहा है, बाहर से लेकर आ रहे हैं, उन्हें रोज़गार देंगे। तो देखिए, यहाँ पर एक पॉजिटिव पॉइंट ही निकल कर आता है। हमने इकोनॉमिक्स जो हम कर रहे हैं उसमें हमने अनएम्प्लॉयमेंट टॉपिक किया था। उसमें एक सबसे बड़ा कारण जो मुझे भी लगता है कि ये वाकई में सबसे बड़ा है कि शिक्षित बेरोज़गारी जो है, शिक्षा ही लोगों को इस तरह की प्राप्त नहीं हो पाती कि उन्हें रोज़गार के लायक बनाया जाए, या फिर तकनीकी शिक्षा नहीं होती है लोगों के पास। एक्चुअल शिक्षा जो नॉलेज होनी चाहिए नहीं होती है, सिर्फ डिग्रीज़ होती हैं। बाहर से लोगों को लाया जाएगा तो ऐसा तो नहीं किया जा रहा ना इस स्कीम के तहत कि कुछ भी काम किसी को भी दे दिया जाए। स्किल्स चेक की जाएंगी और उसके बाद काम दिया जाएगा। तो इससे ऑफ कोर्स देश को फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि जो सर्विस ये लोग बाहर जाकर देते थे वो सर्विस अपने स्किल्स का प्रयोग करते हुए देश के अंदर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार ने किस देश के साथ पर्यावरण के क्षेत्र में सहयोग के समझौते पर मंजूरी दी है? तो पर्यावरण के क्षेत्र में भूटान के साथ समझौते को मंजूरी दी गई है। हाल ही में किस पोर्ट का नाम बदलकर श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट ट्रस्ट कर दिया गया है? तो कोलकाता पोर्ट का नाम चेंज कर दिया गया है और अब इसका नाम श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट ट्रस्ट कर दिया गया है। और लास्ट क्वेश्चन है आज का, कोहाला पन पन बिजली परियोजना किस नदी पर स्थापित की जाएगी? तो कोहाला पन बिजली परियोजना कहाँ पर? पंजाब में, किस नदी पर? झेलम नदी पर। ठीक है, तो ये थे हमारे इस वीक के current affairs से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कितना स्कोर किया ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank.